वेल्कम बैक टो मैं यूट्यूब चैनल आज हम लोग कैल्कुलिशन अब क्वार्टाल डाइवेशन निकालना सीखने वाले हैं जो कि बहुत ही इंप्वार्टेंट है और हमारे बेड एक्जाम्स में तो आए गही यह एसेस्मेंट फो लर्निंग के लिए टॉपिक हम लोग डिसक्स कर रहे हैं और यह अगर आपका ग्राजुएशन कर रहे हैं और उसमें आपका ओर्नर्स एक्कोनोमिक से और पेपर स्टैविज जो होता है स्टाटिस्टिक्स का उसमें भी आपका यह एल्फूल रहेगा तो सबसे पहले हमारे सी आई और फ्रिक्वेंसी जो दिया हुआ है आप उसे चेक कर सकते हैं मीडियन में बताया गया है कि सेफ कैसे निकाला जाता है तो स्टार्ट करते हैं और सेफ निकालना सुरू करते हैं 2 6 11 18 28 37 45 and 50 यह हो यह हमारा हो गया सी अब हमें क्या करना है इसको टोटल एट करेंगे जब हमसे टोटल एट करेंगे तो हम क्यों हमारा जाएगा थरेगा 50 टो होता है उसका एक फॉंबिला होता है क्यूenger फॉर्मला होता है क्यूंट यहां में को सब्सक्राइब है। 12.5 कहां पर लाइक करते हैं, सबसे पहले हम चीएफ में देखेंगे, यह कैसे लाइक करता हैं कैसे पता करना यह भी हमने प्रिविएस वीडियो में डिसक्स कर लिया है, तो 12.5 अगर हम देख रहे हैं तो यह आपका 28 28 से 30 जो है इसमें लाइक करेगा तो हम इसमें लिखेंगे सेंस 12.5 लाइज इन 28 तू 30 देर फोर मीटन के फॉर्मिला से हम इसे निकालेंगे L1 होगे आपका 28 और L2 होगे आपका 30 फ्रिक्वेंसी क्या हो जाएगा जहां पर 28 से 30 लाइक कर रहा है उसका फ्रिक्वेंसी क्या है 7 तो यह हमारा फ्रिक्वेंसी हो गया ठीक है और उसके जस्ट उपर वाला होता है हमारा C, यहां पर जो हमने CF लिया है, उसके जस्ट उपर वाला क्या होता है, हमारा C होता है तो frequency बराबर हम लिख लेते हैं 7, और C हमारा हो गया 11, और M is equal to हो गया मेरा 12.5 जो कि हम लोगों ने पहले यहां निकाल कर रखा है, अब हम median का formula पुट करेंगे median is equal to L1 plus L2 minus L1 divided by F, bracket में M minus C, तो L1 जो हमारा हो है 28, then L2 हमारा 30 minus 28 divided by F, F में हमारा 7 है M मेरा आया है 12.5 और C हमारा जो है, आया है 11, सिधर solve करेंगे, calculation है, बहुत ही easy process है 28 plus 2 divided by 7, multiply 1.5, now 28 plus 2 into 1.5 करेंगे, तो आएगा 3, 3 upon 7, 28 plus अब 3 को हम 7 से divide लगाने वाले हैं, जब हम 3 को 7 से divide लगाएंगे, तो हमारा आएगा 0.428 अब हम इसे add कर देंगे, हमारा आजाएगा 28.428, यह हमारा Q1 निकल गया उसी तरह बिल्कुल सेम हमें क्या करना है, Q3 निकलना, अब Q3 कैसे निकलेंगे, आगे हम देखेंगे Q3 निकलने के लिए भी जैसे हमारा Q1 निकलते थे तो n by 4 हो जाता था, तो Q3 निकलने के लिए मेरा हो जाएगा 3 n upon 4, जहापे n हमारा 50 था 4, 3 multiply 50 हो जाएगा हमारा 150 divided by 4, तोड़ा सनलंबर प्रोसेस है बट काल्कुलेशन बहुत इजी है, अगर आपको प्रोसेस याद है तो फिर आप इजली बना सकते हैं, अब 150 को फोर से अगर हम डिवाइड लगाते हैं तो हमारा आएगा 37.5, बिल्कुल उसी तरह हमें देखना है, सिंस 37.5 लाए करेगा, तो यह हमारा 45 या नि 37.59 में लाए करेगा, ठीक है, 37.5 लाए करेगा, इसमें तो करेगा नहीं, इसका मतलब इसमें करेगा, तो हमारा 37.5 लाए करेगा 37 से 39, सिंस 37.5 लाए इस इन 37 to 39, therefore L1 हमारा क्या हो जाएगा 37 L2 क्या हो जाएगा हमारा 39 frequency is equal to M is equal to M मेरा यही हो गया 37.5 और C is equal to frequency मेरा क्या आ रहा है तो इसे 45 हम लोगों ने लिया है इसके just सामने वाला हमारा हो गया frequency और इसके just उपर वाला हो गया हमारा frequency 8 है और C हमारा 37 तो frequency 8 है और C होके हमारा 37 बिल्कुल उसी तरह हम median निकालेंगे L1 plus L2 minus L1 divided by F M minus C अगर आपको फॉर्मला यात है प्रोसेस यात है तो calculation बहुत ही easy है आप easily निकाल सकते हैं थोड़ा सा patience बना के बस रखना है मुझे तो फिलाल बहुत मज़ा आता है निकालने में क्योंकि इसका प्रोसेस जो है बहुत easy है M जो है हमारा 37.5 calculation नमबर होता है बट कोई बात नहीं calculation अगर आपका अच्छा है तो easily आप निकाल सकते है 39 में से 37 चला जाएगा तो 2 upon 8 multiply इसको अगर हम subtract करेंगे तो आएगा हमारा 0.5 now 37 plus इसको इससे multiply करेंगे 2 multiply 0.5 तो आएगा 1 upon 8 37 plus 1 को अगर हम 8 से divide लगाएगे तो आएगा 0.125 is equal to 37.125 यह हो गया हमारा q3 ठीक है median for q3 अब हम q का formula पुट करने वाले है q3 minus q1 divided by 2 हमारा यह formula था ना q3 minus q1 divided by 2 तो हमारा q3 आया है 37.125 minus q1 आया था हमारा 28.428 divided by 2 ठीक है अब हम इसको इससे subtract करेंगे तो हमारा आजाएगा 8.697 divided by 2 जब हम इससे divide लगाएगे तो आयेगा हमारा 4.34 approximately आयेगा हम इससे कभी accurate में आयेगा approximately आयेगा तो यही होगे हमारा answer और यह बहुत ही important है तो please आप उसके थुरा से ध्यान से देखेगा एक दू बार जरूर देख लिजिए का ताकि आपको पूरा यह clear हो जाए और यह जो question है आपका सुरिया question bank का है और इसी question को हमने solve किया बुक में हाला कि दूसरे तरीके सी क्या है जो कि बहुत typical है मुझे अपना process अच्छा लगा तो हमने आप से share कर देखे तो thank you everyone video अच्छा लगे तो like जरू कीजेगा and stay tune with me for the next video thank you